कोविड 19 के चलते प्रदेश की वित्ती हालत कमजोर है जिसके चलते बहुत से लोग आज बेरोज़गारी का सामना कर रहे हैं जिसके चलते सरकार को लॉकडाउन के चलते पंजाब की जनता के बिजली के बिल और स्कूल फीस माफ करनी चाहिए जिसको लेकर आज आम आदमी प उन्होंने पंजाब सरकार से लोग डाउन के चलते पंजाब की जनता के बिजली के बिलों को माफ करने की मांग की वहीं उन्होंने निजी स्कूलों द्वारा लोगों से जबरदस्ती फीस हुसूलने की बात करते हुए कहा कि लोग डाउन के तुरान पंजाब की जनता आर् कामों में दबा कर रखा है जिसके चलते आज जरूरत मंद लोग अनाज के लिए तरही तरही कर रही हैं इसलिए सरकार को अपने लेवल पर जांच करने की जरूरत है देखो जी एहो प्रोणना दी जड़ी बुमारी चल रही है पूरे संसार दी चल रही है ओदे हेथ अज लोगकां दी लोगडाउन होया सकाफ सरकार वनों लोगका पालना भी कर रहा है पर नाल नाल यह है कि लोगकां दी जड़ी आरते को वास्ता है ओ बहुत बिगट चुकी कि लोगकां कोल पैसा है बिजली दे बेल पर ने नू ना लोगकां कोल आज पैसा है आपने बच्चेयां दी फीस देड़ जोगा और मेरी सरकार नू पी लिया प्लीज कला खवारां दे बेच देखे इना सारे करो थले तक रेपलीमेंट करो स्कूल स्टेल जड़े या ओ फ या दो चार पक्षे या ताउना दा 15 यार पैया बेल आया जेड़ा की वह बिचारे देंड जो गई निगे त्याडियां बांद हो गई या सी लोग आज भी जड़े शेयर दे विच भी देलो जिते चार बंदे दगांते काम करते जो दो बंदे काम कर रहे एक बंदा काम कर या लोग काने ले ओवर बहुत किती हो या फैक्टरियां बांद पईयां ट्रांसपोर्टरा चालने रहे या कोई भी बिजनस है जड़ा नहीं चाले रहे खोलके इस करके सरकार नुचाहिए दा कि ये मेन दो गलाया या एदे त्यान दवे लोग को बिलकुल आज रोटी ख सेंटर था मेननों नौलेज आ कि काफी डीपू होल्डर है जैनि अपने गदामा चे माल रख्या होया लोग कानों प्रवाइड नहीं कर रहे आज लोग पुखे मार रहे आज लोड या ताम मोदी साब नों बेंती है ये दी जांच करावो पंजाब सरकार दी और पंजाब स कर पचाया जाब होशार पूर से जॉनी गेरा की रिपोर्ट इस चैनल पर चल रहे मुद्दो पर अपने विचार देने के लिए कमेंट करें और अपडेट रहने के लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और हां बेल आइकन दबाना न भूलें